Jehanabad के मखदूमपुर प्रखंड के वाणावर पहाड़ी क्षेत्र में पूरे एक माह तक चलने वाले श्रावणी मेले का उद्घाटन बोलबम के जयकारे के साथ किया गया। बाबा सिद्धेश्वरनाथ श्रावणी मेले का उद्घाटन डीएम और एसपी ने संयुक्त रूप से किया। ऐतिहासिक और धार्मिक रूप से चर्चित वाणावर पहाड़ी की चोटी पर स्थित बाबा सिद्धेश्वरनाथ पर जलाभिषेक करने के लिए पूरे श्रावण में भक्तों का तांता लगा रहता है। इस मेले के उद्घाटन के मौके पर जिलाधिकारी नवीन कुमार ने कहा कि मेले में आने वाले श्रद्धालुओं की सुविधा का हर संभव ख्याल रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि यहाँ जलाभिषेक के लिए आने वाले श्रद्धालुओं को किसी प्रकार की परेशानी न हो, इसे देखते हुए प्रशासन पूरी तरह से तैयार है। मेला क्षेत्र में सुरक्षा के साथ ही बिजली, पानी, लाइट और स्वास्थ्य सुविधा के भी पुख्ता इंतजाम किए गए हैं।
आज बनावर श्रावणी मेला का <clears throat> शुभारंभ किया गया हमारे और एसपी साहब और यहाँ के वरीय पदाधिकारियों के साथ। काफ़ी अच्छा व्यवस्था प्रशासन द्वारा इस बार की गई है श्रद्धालुओं के लिए। पेयजल की व्यवस्था हो, बिजली की व्यवस्था हो, उनको शेड की व्यवस्था हो, उनको जाने की जो व्यवस्था है वो रेलिंग्स वगैरह काफ़ी अच्छे से व्यवस्था की गई है। और हम लोग चाह रहे हैं कि इस बार जो हमारे श्रद्धालु यहाँ आए वो यहाँ से अच्छा सुखद अनुभव लेकर जाएं, बाबा का जल अभिषेक करें और यहाँ से सुखद अनुभव लेकर जाएं।
आपको बता दें कि श्रावणी मेले के उद्घाटन के साथ ही बाबा सिद्धेश्वर नाथ पर जलाभिषेक करने के लिए सुबह से ही श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ने लगी। सावन के पहले दिन हजारों श्रद्धालुओं ने बाबा सिद्धेश्वर नाथ पर जलाभिषेक किया। मेला क्षेत्र में विधि व्यवस्था को बनाए रखने के उद्देश्य से भारी संख्या में दंडाधिकारियों और पुलिस पदाधिकारियों की तैनाती की गई। Punjab Kesari Tv के लिए जहानाबाद से मुकेश कुमार की रिपोर्ट।